नमस्कार आप देख रहे हैं NMT News आप सभी दर्शगों का स्वागत हैं आई नज़र्दार नहें आज के मुख्य समचार पर देराथ STF ने बढ़ोत से एक आरूपित को पकड़ा बबलू से खरीदा था परचा दो साथी फरार यूपिटेट का परचा लीक होने के मामले में STF की टीम लगातार दबिश्ट दे रही है सोमवा की देराथ बढ़ोत से एक यूवग को गिरफतार किया जिसने बबलू से परचा खरीदा था उसके दो साथी फरार हैं जिनकी तलाश में दबिश्ट दी जा रही है वहीं टीम को शक है कि पकड़ा गया आरोपित दरोगा भरती परिक्षा में सेंद मारी कर चुका गया वहीं यूपिटेट की परिक्षा का पेपर आउट करने के मामले में मेरत STF के इंस्पेक्टर सुनील कुमार ने बढ़ोत कोतवाली में राहुल चौधरी निवासी, ग्राम चचरपूर फिरोज निवासी, ग्राम किरिठल, बबलू उर्फ बल्राम निवासी, ग्राम शहडबर शापूर के खिलाफ मुकदम दर्ज कराया गे राहुल की जनता वैदिक दिग्री कॉलेज बढ़ोत के पास जूतों की दुकान है, STF के CEO ब्रजेश सिंग ने बताया कि बढ़ोत के चतरपूर से एक युवा को गिरफतार किया गे, उसने पूछ ताच में अपना नाम, राहुल बताया, पकड़े गए आरोपित ने बबल करी उसकी बुगा के लड़के बलराम और एक साथी फिरोज को थी, अभी दोनों फरार हैं, उनकी तलाश में लगातार दविश दी जा रही है, जल्द ही उनको भी पकड़ लिया जाएगा, उधर पता चला है कि राहुल और उसके साथी दरोगा भरती परिक्षा में भी सें के लिए YouTube पर सर्च करें NMT News, NMT News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और पाए उत्तर प्रदेश इनली महराश्टर गुजरात नवी मुंबाइ ठाने की ताजा तरीन खबरें सिर्फ नवी मुंबाइ टाइम्स नियोज पर